हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे Redmi 9i 9i के बारे में और आज हम बात करेंगे इसके DPI के बारे में कि कैसे आप लोग अपने फ़ोन में DPI को चेंज करेंगे। ओके, सो वीडियो स्टार्ट करते हैं। उससे पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल का आइकन को प्रेस कर लेना है। DPI change करने के लिए फर्स्ट ऑफ ऑल आप लोग अपने फ़ोन में सेटिंग्स ओपन करेंगे। उसके बाद हम क्लिक करेंगे यहाँ पे एडिशनल सेटिंग्स पे और आप लोग यहाँ पे क्लिक करेंगे डेवलपर ऑप्शंस पे। अगर आप लोगों के फ़ोन में डेवलपर ऑप्शंस शो नहीं कर रहा है तो कोई बात नहीं, किस टाइप से इसको इनेबल करना है इस टॉपिक के ऊपर हमने ऑलरेडी वीडियो अपलोड कर दिया है, आप लोग उस वीडियो को चेकआउट कर सकते हैं। अब हमें डेवलपर ऑप्शंस पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे सर्चिंग का ऑप्शन तो नहीं रहता तो हमें कस्टम तरीके से ही इसको ढूंढना पड़ेगा। ओके, सो यहाँ पे हमें एक ऑप्शन को ढूंढ लेना जिसका नाम रहता है स्मॉलेस्ट विथ, तो हम यहाँ पे इसको ढूंढ लेते हैं। ये आ चुका है स्मॉलेस्ट विथ, इस पर हम क्लिक करेंगे और ये अभी डिफ़ॉल्ट में शो कर रहा है। आ, सो आ, जितना भी आप लोग का अपने फ़ोन में DPI को चेंज करना है, कम रखना है, ज़्यादा रखना है, आप लोग अपने हिसाब से उसको चेंजेस कर सकते हैं। अब काफ़ी लोग बोलते हैं कि हम कितना DPI रखें, मिनिमम कितना मैक्सिमम रखें, सो उसमें तो हम कुछ नहीं बोल सकते क्योंकि डिपेंड करता है आप लोग के ऊपर कि आप क्या फ़ोन में यूज़ करते। अधिकतर गेमर्स लोग DPI को चेंज करते, सो डिपेंड करता है आप लोग अपने हिसाब से DPI को रख सकते हैं। अगर मेरी बात करें तो मैं तो हमेशा वैसे डिफ़ॉल्ट DPI ही यूज़ करता हूँ, बट अगर आप लोग को चेंज करना तो कर सकते हैं as your wish. Okay, so मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.